असलाम उलेकुम वेलकम तू माई डेलाइट विलाग जी माई यूट्व फैमली कैसे हैं आप उमीद करते हूँ ठीक होंगे अलहमदिल्ला मैं भी ठीक हूँ तो जी मैंने ये क्यूब्स कट किये थे और ये क्यूब्स हैं जी तर्बूस के वाटरमेलन के तो मैं आपको बतात अच्छा और मज़ेदार सा मुर्ब्स को राडी होगा तो जी चलें अब इसको करते हैं कट और मुझे देखें कि मैं इनको कैसे कट कर रही हूँ तो आपने भी सेम इसी प्रॉसेस से इसको कट करना है और इसी शेप में इसका जो रेड वाला इसको हम रिमूव कर लेते हैं प्रॉसेस के साथ साथ हम ग्रीन वाला जो हम इसका चलका है उसको करते हैं पील ओफ करने के बाद इसके बनाएंगे जी क्यूब्स जो के मेरा कैमरा आपको दिखा रहा है कि मैं कितने साइज में बनाने लगी हूँ यह आप देख सकते हैं इतनी से साइज में हमें यह ज्या जी तो माशालला से मैंने यह कट कर दिया है अब इसको सारे को कट करके फिर आप से आपको दिखाती हूँ इस रेस्पी को फालो करने के लिए आप हमारी पूरी वीडियो देखें स्कीप ना कीजिएगा प्लीज जी तो फाइनली यह एक पीस मैंने कट कर लिया है तो सारे कट करके फिर एक फ्यू मॉमेंट्स लेटर हमने कर लिया है स्टॉक को ओन करने के बाद इसमें डालते हैं जी वन कप वाटर वाटर डालने के बाद हमने इसको थोड़का सा गरम ऑनने के बाद डालना है जो मैंने क्यूब्स कट किये थे वो यह ने डाल दिये जी तो इनको वाइल होने के साथ साथ इनका जो हमें डासपैरट शेकल में जाहिए हमें फॉर में चाहिए वह राइडि करते हैं और अपको दिखाते हैं जी तो आप देख सकते हैं इनका कलर काफी चेंज हो चुका है और हमें इसी कलर में चाहिए जबके इसका कलर हमें बहुत ही प्यारा लग रहा है यह देख सकते हैं आप इसको करते हैं स्टेन ठोड़ा सब्वाइल करके स्टेन गरने के बाद जो इसका जी तो फिर हमने वही पैन में उसी पैन में फिर एक पान चाहिए दोभारा से एका पान में हम डालेंगे हाफ कप शूगर हाफ से ज़्यादा पी हो जए तो डाजन मैटर हमें जाएगे मीठा मीठा मरबबाद हाँ खाएंगे टूटी टूटी स्वी शी शी नबाग जी तो शूगर मैट होने के साथ साथ इसमें हम डालेंगे वन या टू ड्रॉप्स रूख एवडा के जो आपको किसी भी पंसार की शाफ से एजी ली मिल सकता है और शीर इस तरह का बनाएंगे और साथ में दालेंगे वाइल की गई होए क्योप्स इस के जी तो चले बनाते हैं रंग बरगासा क्लर ययलूवाला बड़ा प्यारा असक्रीन ड्रैड उर्निट को इंड़ कर सकते हैं मैं करूंगी यलोवाला क्लर अब इसको भी हम स्टेन करके तो ड्राइ कर लेते हैं जी तो अलहमदुलिल्ला माशाला से मरबा है रैडी और मैं टेस्ट करके आपको दिखाती हूं बताती हूं कैसा बना है और इसका टेस्ट कैसा है माशाला बहुत मज़े का और बहुत ही मीठा सा स्वीट सा तो आप भी बनाएं और रैडी करें और फ्रेश फ्रेश घर में बना के खाएं नेक्स्ट वीडियो तक अला हाफीज चैनल को सिस्काइब करें बल आइकन पर क्लिक करें थैंक्स फॉर वाचिंग आज वाचिंग वाओ में याद रखें फिया मानि लाइड